सबी दोस्तों को मेरा नमस्कार और आपके अपने यूट्यूब चैनल अभैसिंग फियरलेस वर्ड में स्वागत है मैं हूँ आपका फ्रेंड अभै और अभी तक हम लोगों ने आज इसी के सारे लेक्चर्स जो की नियू सिलेवस बेस्ट है सारे लेक्चर्स को हम लोग देख रहे हैं जिसमें अभी हम लोग पहुंचे हैं element 7 जिसका sub element है 7.3 यानि third उसका sub element है और हम लोग ऐसे part by part हर एक चीज़ को जान रहे हैं तो आज हम लोग जानने वाले हैं occupational exposure limit जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग हजाड़ा सबस्टांस के बारे में पढ़ रहे थे ऐसा chemical जो हमारे अंदर जाता है और हमें कही तरह का बिमारी होती है तो इसकी क्या limit होनी चाहिए तो इसमें हम लोग जानेंगे occupational means क्या यानि कि workplaces related यानि कि हमारे घर पे नहीं जहां पर हम काम कर रहे हैं वहां पर और हम exposure यानि किस chemical से कितना exposure होगा कितना हम inhale कर सकते हैं उसकी limit क्या है या उसको exposure होने का limit क्या है और उसका यह limit यह होता है occupational exposure limit आये जानते हैं occupational exposure limit के बारे में जैसा कि हम जानते हैं कि यह हर देश में अलग-अलग भहरी करता है इसका कोई एक fix नाम नहीं है हर कॉंट्टियों में अलग-अलग नामों से यह जाना जाता है जैसे around the world there are different occupational exposure limit जिसको हम short में OEL बोलते हैं for 1000 a substance तो इसका कोई global standard नहीं है यानि कि ऐसा नहीं आपने बोला occupational exposure limit इस country में दूसरे country में इंटर्वीव होगा और आप सेम बोलेंगे तो हो सकता है कि वहां के लोग इसके बारे में नहीं समझेंगे क्योंकि हरे country में यह अलग-अलग नामों से जाना जाता है जैसे in UK they are called workplace exposure limit यानि कि WEL बोलते हैं तो इसी को ही हम लोग UK में WEL बोलते हैं they set a maximum limit of exposure that can't exceeded over a given period of time यानि कि यह जो है यानि कि यह बताता है कि 8 hour अगर आप काम कर रहे हैं चाहिए 2 hours काम करने हैं तो आप कितने exposure मतलब उसका जो concentration होगा जो chemical का यह जो भी सभस्टान से वहां पर उसका कितना होना चाहिए अगर 15 minutes काम करना है तो उसमें कितना होना चाहिए यह set करता है और WEL has legal status under the COSHH regulation जो है UK का उसमें legal standard है कि यह मतलब कि फुल्फिल करना ही करना है जैसे IS code define करते हैं कि workplace exposure limit को हम दो कैसे define करेंगे the maximum concentration of an airborne यानि कि जो हवा में है न एयर बॉन बोलते हैं हवा में जो भी सभस्टान से average over a reference period time average ना पजाता है एक reference period of time जैसे short term के लिए 15 minutes और एक आदमी कितने दिर काम करता है sorry एक आदमी काम करता है 8 hours तो 8 hours के लिए हम भी हम कर सकते हैं तो reference period of time इसलिए बोला है क्योंकि यहाँ पे कोई short term long term कुछ भी decide नहीं हो रहा है और to which employee may be exposed by inhalation employee exposed हो सकता है by inhalation सांस के द्वारा तो यह होता है workplace exposure limit जैसे अब देखाना WEL workplace exposure limit तो आए देखते हैं term जैसे short term exposure limit exposure limit तो हो गया workplace में ही रहेगा सारा चीज़ लेकिन एक हो गया short term के लिए short term means for 15 minutes ठीक है ना long term means इसको 8 hours के लिए क्योंकि 8 hours recommend किया गया है किसी आदमी को काम करने के लिए तो इसको बोलते है S-tel और इसको बोलते है L-tel ठीक है ना S-tel, L-tel आप याद रखेंगे यह interview point अभी भी अच्छा रहता है हर जगा इसे लोग पूछते हैं तो reason for limiting जैसे कम समय पर काम करना है और ज्यादा concentration है ना तो हम तुरंत गाएं पंद्रेमिट में काम करके बाहर आ गए जैसे combat accurate effect very high exposure for short time ठीक है ना और यह क्या होता है combat chronic effect ठीक है ना इसका short term में तुरंत effect आता है जैसे यह chronic effect बचाने के लिए यानि की concentration कम है लेकिन हमें 10 सल 5 सल के बाद ऐसा कुछ परिशानी नहाए इसके लिए हम लोग एक long term यह एल्टेल बनाते हैं long term exposure बिट बनाते हैं कि आदमीं लंबे समय तक काम करें और इससे कुछ परिशानी नहाँ हो तो इसे बोलते है lower exposure over long period ठीक है ना तो यह दोनों important है एस्टेल जैसे हम लोग काम करते थे एक स्टील प्लांड में वहाँ पे सियो गैस था ठीक है ना सियो गैस मैं प्रेक्टिकल बता रहा हूं तो वहाँ पे 50 ppm जो था वह हम काम कर सकते हैं 50 ppm जो है 8 hours के लिए था एल्टेल और और एस्टेल था उसका धाई सो 250 mm सारी 250 ppm में में मेजर करते हैं इसको कि या कई जगा इसको ग्राम में भी मेजर करते हैं ठीक है तो मिली ग्राम में तो डस्ट होगरा को तो हम मेजर कर सकते हैं आपको ग्राम में बट गैस होगरा को ppm में ही जनरली मेजर करते हैं आई देखते हैं दा पर्पस अब टाइम वेटेड एवरेज टाइम वेटेड एवरेज इसके बारे में हम लोग इसमें जानेंगे यानि कि एक्सपोज़ तो डिफ्रेंट लेवल अफ हजार सबस्टान ठीक है थूआट दो वर्किंग डे आप जानते हैं कि जैसे अगर एट आवर काम कर रहा है कोई आदमी एट आवर उसकी टाइम है तो कभी ज्यादा कंसेंट्रेशन कभी ज्यादा और कभी कम कभी ज्यादा कभी कम कभी ज्यादा कभी नहीं खभी कम कभी ज्यादा के खर्लге मिश्पहल तो कैसे मम चलएक कि यह कि इसको एक्सपोज हुआ कि तनाव थाय। तो इसका हम लोग क्या करते हैं एवरेज निकाल लेते हैं तो यह होता है यह वरकर यह टाइम वेटेड एवरेज और एस्टेल प्रिवेंट देम बिइंग इक्सपोज तो हर्मफुल लेवल अफ सबस्टांस ओबर एशॉड प्रियोड अब टाइम वहर दिस वूड कॉज एक इसके लिए प्रिवेंट करता है यानि तुरंत इफेक्ट ना आए लंबे समय तक एफेक्ट हो सकता है तो अगर एट आउर कोई काम किया और यह एवरेज में इस तरह का आप देख रहे हैं कि हुआ तो यह मीड का ही तो हम मानते हैं एल टेल में ठीक है ना लगी कभी-कभी अगर ज्यादा कंसेंट्रेशन यह चला जाए तो आदमी की देथ भी हो सकती है इसका लिमिटेशन भी है यह सब ठीक है ना यह मैंने बताया कि अगर लिमिट में है तो एक हो सकता है कि इस खास में ज्यादा कंसेंट्रेशन भी मिला हो तो आए देख पहला लिमिटेशन यह है क्यों वाली कंसेंट्र विथ इनहेलेशन जो भी पार्टिकिल हम लेते हैं वहापे वह इनहेल नहों इसके लि हमारे अंदर जा रहा हूं इंजेशन के थुरू तो यह सब चीज है जो कि यह केवल इनहेलेशन को कंसेंट्र करता है बाकी को नहीं करता है यह इसका लिमिटेशन हो गया नो एकाउंट आफ इंडिविज्वीटी और सस्पेक्टिविलिटी आप देखें हुए किसी केमिकल सो किसी को ज्यादा प्रोलम होता है मतला कि ज्यादा उसको क्या बोलते हैं उसको इचिंग होने लगेगा या कि ज्यादा सेंसेटीव होता है और कोई कोई आदमी सेंसेटीव नहीं होता है तो ज्यों सेंसेटीव हो उसको ज्यादा प्रोलम होगा तो यह पर दोनों हजाड़ सबस्तान एक सांथ हैं वहाँ पर माले देश सीयो गैस भी है और एस टूएस भी है टीक है नौ खतरनाक है और दोनों का जो कमबाइट इफेक्ट है उसके बारे में यह नहीं बताता है यह केवल सिंगल सिंगल बताएगा की एस टूएस इतना रहे ताब क सब्सक्राइब कर सकते हैं सिए इतना रहे तो काम कर सकते हैं लेकि यह कंबाइण इफेक्ट नहीं बताता है तो यह इसका लिमिटेशन है और उसके बाद इंडिविज्वल इफ नॉर्मल इंवारेमेंट कंडिशन चेंज तीक ना सड़ी इन वैलिब और वहां पर नॉर्मल इसको बताता है तो यह इसका लिमिटेशन है क्योंकि उसके सारा चीज़ पता भी नहीं रहता है कभी कभी ऐसा भी होता है किसी-किसी केमिकल के बारे में और international extender आए देखते हैं इसका international extender UK में मैंने बताया कि इसको बोलते है workplace exposure limit ठीक है ना European Union इसको बोलता है indicative limit value ठीक है US में इसको बोला जाता है American Conference of Government जो ACGIS है वो कहता है threshold limit value यह सब एक ही चीज है National Institute NIUSH बताता है US में कि Occupational Recommended Exposure Limit RELS ठीक है American Institute यानि कि AIHA बताता है वो कहता है इसको Environmental Exposure Limit Workplace Environmental Exposure Limit WEE L ठीक है Occupational Safety and Health Administration OSA इसको बोलता है Labor Permissible Exposure Limit PEL ठीक है तो अलग-अलग जगह होगा यह अलग-अलग नाम है ठीक है तो यह अलग-अलग नाम से जाना जाता है कोई international standard नहीं है जो हर जगह एक ही नाम से जाना जाता है तो आप confused नहीं हुए आप जब इंटर्वीव में कुछ ऐसा question पुछे तो आप बता सकते हैं कि इसका कोई Global standardization नहीं है इसलिए इसको हर देश में अलग-अलग नामों से जाना जाता है बट मीनिंग इस सेम यह वर्क प्लेस एक्सपोजर लिमिट है वही सेम इंडिकेटिव लिमिट वहलू है वही जो है ना और और भी जो रिक्मेंड़ेट एक्सपोजर वही सबका मतलब सेम है आप डिफिनेशन बता सकते हैं इंड अब दा मोडियूल आपके लिए कुछ कोश्चन है कि वाट इज अकुपेशनल एक्सपोजर लिमिट ठीक है ना तो जो हम एक्सपोज होते हैं एक खास टाइम में उसको हम लोग क्या बोलते हैं उक्सपेशनल एक्सपोजर लिमिट वाट इसको वर्कप्लेस एक्सपोजर लिमिट के नाम से जानते हैं और वाट इस डिफरेंस बिट्वीन एट आवर ठीक है ना टाइम वेटेट एबरेज और फिप्टीन मिनट्स एस्टेल जैने एक्सपोजर लिमिट बता दिये यह एट आर्स के लिए जो होता है यह कम कंसेंट आता है और यह कोनेग डिजीज के बारे में देखता है और फिप्टीन मिनट्स जो है यह एक्सपोजर होता है इसमें ज्यादा कंसेंट्रेशन हम इनहेल करते हैं और इसका क्यों एक्वाल एक्वीट एफेक्ट देखा जाता है मतलब तुरंत जो दिखने वाला है ना लां इसमें जानते हैं इसका एंसर भी है मेरे पास आप चाहें तो यहाँ देख सकते हैं मैक्समम कंसेंट्रेशन आफ एर बोने सबस्टांज है ना यहाँ पर एट आउर्स नेक्स्ट जो लेक्चर है वह हमारा 7.4 कंट्रोल मिजर के बारे में हजाड़ा सबस्टांज का तो आई होप आप हमारे अगर चैनल पर नए हैं तो सिस्क्राइब करें और लाइक तो बनता है लेली लाइक करें थैंक्स थैंक्स फ़र वाजिए